इन सद कर्मों के, इन सद राहों पर चलने वाले लोगों के, इन सद गुणों के, इन सद चरित्रों से उत प्रूत लोगों के पक्ष में आना ही, अपने आप में बहुत महत पूर्ण है अपने आप में ही मानों सभ्यता की प्रूत्साहन का एक अच्छा और मजबूत कदम है यदे इस प्रकार की विचारधारों को बराबर प्रोटसाहित करने का प्रयास किया जाए बराबर इनका प्रचार प्रसाहर किया जाए ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच इन्हें प्रस्टुत किया जाए जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोग इनके अनुरूप अपने जीवन को ढाल सकें ज्यादा से ज्यादा लोग इन्हें अपने जीवन का हिस्सा बना सकें इन्हें अपने जीवन में उतार कर उन जीवन की राहों को सीख सकें समा सके कि जिन से उनका स्वेम का कल्यान तो नहित होगा ही उसके साथ साथ इस समाज का इस विश्यु का इस ब्रह्मान का भी कल्यान सुनिश्चित हो जाएगा ऐसे विचारधारां को आगे बढ़ने के लिए हमें तुरित कदम उठाने के आवशकता होती है ऐसे सकारात्मक कदमों को तुरंत स्विकारे लेना चाहिए और उनके संग चलकर आगे बढ़ने के प्रयास करने चाहिए यही मानो सभ्यता के प्रचार प्रसार के लिए मानो सभ्यता के पक्ष के लिए अच्छा और लाबकारी है